रामलला की दिव्य और भव्य अलौकिक श्याम वर्ण प्रतिमा का दर्शन और उसकी विशेषताएं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुभाष, आप सभी का News Gyan Darshan9 में स्वागत है। करोड़ों लोगों की सैकड़ों वर्षों की तपस्या आज तब भावुक हो उठी जब रामलला की प्रतिमा की पहली तस्वीर देश ने दर्शन किया। गर्भगृह में विराजित रामलला की बाल स्वरूपी प्रतिमा की विशेषताएं अनेक हैं, जो शब्दों में बयान जितना करे उतना कम है। इक्यावन इंच ऊंची और तीन फीट चौड़ी श्याम वर्ण की यह मूर्ति करीब दो सौ किलो वजन की है। छह सौ वर्ष पुराने विशेष काले पत्थर से निर्मित यह प्रतिमा बिना किसी जॉइंट से निर्मित है, जिसे कर्नाटक के अरुण योगीराज ने बनाया है। पिछले पांच पीढ़ियों से इनका खानदान मूर्तिकार से जुड़ा हुआ है। इंडिया गेट की तीस फुट नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा या केदारनाथ में बारह फुट आदि शंकराचार्य और मैसूर में इक्कीस फुट हनुमान जी की मूर्ति, यह इनकी खास कलाकृति है। अयोध्या के राम मंदिर के गर्भगृह में स्थापित रामलला की यह बचपन की मासूमियत और तेजस्वी प्रतिमा की खासियत देखें तो इसे भगवान विष्णु के दशावतार में दर्शाया गया है। एक ओर कूर्म, वराह, नरसिंह, वामन, तो दूसरी ओर परशुराम, राम, कृष्ण, बुद्ध और आखिरी में काल्की अवतार में दर्शाया गया है। वहीं निचले हिस्से में देखो तो दाहिनी ओर हनुमान जी तो दूसरी तरफ गरुड़ देवता है। रामलला की मूर्ति कमल के फूल पर विराजमान है। ऊपरी हिस्से में चक्र, शंख, ओम तो दूसरी तरफ गदा और स्वास्तिक है। रामलला के बाएं हाथ में सोने का धनुष है और दाहिने हाथ में सोने का तीर है, जो देखते ही बनता है। दोस्तों, आशा करता हूं कि आप लोगों को मेरा यह वीडियो बहुत बहुत पसंद आया होगा और बहुत सारी जानकारी मिली होगी। तो प्लीज़ इसे ढेर सारा लाइक, सब्सक्राइब करें और आपके कोई ज़रूरी कमेंट्स हो तो ज़रूर कमेंट्स बॉक्स में लिखें।